इसमें कोई शक नहीं है कि सनी देवल एक समय में बेहर शांदा रेक्टर रहे हैं। लेकिन एक वक्त ऐसा भी था जब सनी देवल की बैक टू बैक सभी फिल्में फ्लॉप हो रही थी। जैसे डकेद, सवेरे वाली गाड़ी, राम आपतार। ये वो टाइम था जब धर्मेंदर को पता चला कि डिरेक्टर राजकुमार संतोशी घायल करके एक फिल्म बना रहे हैं। इसमें उन्होंने मिथुन चक्रवर्थी को साइन किया है। तब धर्मेंदर ने राजकुमार संतोशी को बुलाया और उनने घायल फिल्म की कहानी सुनी और ये कहानी भी धर्मेंदर को भागई थी। तब ही उन्होंने राजकुमार संतोशी से कहा कि वह इस फिल्म में सनी देवल को ले लें। लेकिन राजकुमार संतोशी ने सीधे शब्दों में जवाब देते हुए कहा कि वह मिथुन को साइन कर चुके हैं और अब हीरों नहीं बदल सकते है कीवल मिथुन से बात करने के सिवा ऐसे में धर्मेंदर सीधे मिथुन के पास पहँच गए और उन्होंने मिथुन से कहा क्या तुम्हारी जगा यह फिल्म सनी दियोल कर सकता है और मिथुन भी धर्मेंदर का काफी सम्मान करते थे ऐसे में जब धर्मेंदर खुद उनके पास चलकर गए तो मितुन उन्हें मना नहीं कर पाए और उन्हें ये घायल फिल्म सनी देवल के खातिर छोड़ दी थी हलाकि इस फिल्म को छोड़ने के बाद भी मितुन के पास करने के लिए 20 फिल्में और थी आप मितुन और सनी देवल में किसके फैन हैं हमें कमेंट में ज़रूर बताना थैंक्यू